Hello everyone, welcome to agriculture Adda247। बच्चों आज हम लोग अपनी क्लास के साथ फिर यहाँ पे सात बज चुके हैं और हम लोग अपनी क्लास के साथ यहाँ पे उपस्थित हो चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। गुड इवनिंग आरुषि। तो बच्चे शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्या? आज हम लोग पढ़ने वाले हैं सपोटा। ठीक है, क्या पढ़ेंगे आज हम लोग? पढ़ेंगे सपोटा। ठीक है, अरेकस जपोटा, जिसको कहते हैं अरेकस जपोटा। तो आज हम लोग सपोटा पढ़ेंगे, देखते हैं क्या इसमें इंपॉर्टेंट रहने वाला है और कहाँ से इसमें इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके बनते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। आज हम लोग पढ़ेंगे क्या? सपोटा पढ़ेंगे और सपोटा में देखेंगे कि हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। ठीक है, सबसे पहले तो बात करते हैं सपोटा की कि सपोटा होता क्या है। तो सपोटा देखो होता क्या है, बोटेनिकल नेम जो इसका होता है वो अरेकस जपोटा होता है। कहीं कहीं आपको मैनिन काला मैनिलकारा अरेकस लिखा होगा, कहीं कहीं आपको मैलिनकारा आपको जपोटिला लिखा मिलेगा। ये तीन में से अगर कोई आपको अलग नाम भी मिलता है तो भी आप परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये इसके और भी सिनोनिम्स हैं, यानी कि ये भी इसके साइंटिफिक नेम है। अगर आपको अरेकस जपोटा लिखा मिलता है अच्छी बात है, अगर नहीं मिलता है तो उसकी जगह अगर मैनिलकारा आपको अरेकस लिखा मिलता है तो वो भी सही होगा। ठीक है, good evening Sanjay, good evening Mastram Jat, क्या नाम है आपका, बहुत अच्छा। ठीक है, जो इसके कॉमन नेम होते हैं या जिसको और नामों से जाना जाता है तो उसमें सबसे पहले जो जाना जाता है वो होता है चीकू। चीकू के नाम से इसको जानते हैं आप लोग, सब लोग चीकू के नाम से जानते होंगे इसको। उसके बाद इसको सैपोडिला भी कहते हैं, उसको डिली भी कहते हैं और इसको नास्केरी भी कहते हैं। ठीक है, ये अलग अलग नेम्स हैं जो लोकली इसको अलग अलग जाना जाता है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा कॉमन दो नेम हैं वो चीकू और सैपोडिला के नाम से इसको सबसे ज़्यादा जाना जाता है, क्योंकि यही नेम्स जो हैं जो सबसे ज़्यादा फेमस हैं। कभी कभी आपसे सिनोनिम से भी क्वेश्चंस बन जाता है कि इसको किन नामों से और भी जानते हैं। ठीक है बच्चा, इतनी बात समझ में आई। चलिए उसके बाद फैमिली आपकी जो इसकी है वो है क्या है, वो है सेपोटेसी, और जो ओरिजिन प्लेस है वो है आपका ट्रॉपिकल अमेरिका। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं कि इसके कुछ इंपॉर्टेंस की बात कर लेते हैं, देखते हैं कि क्या इसके इंपॉर्टेंट है। It is a delicious fruit introduce from tropical America. कहाँ से आया है ये? आपका ट्रॉपिकल अमेरिका से इंट्रोड्यूस हुआ है, यानी कि पहले हमारे यहाँ इंडिया में ये ग्रो नहीं करता था। क्या हुआ, अमेरिका से इंट्रोड्यूस हुआ और हमारे यहाँ अब इसकी अच्छे से कल्टीवेशन की जाती है। Sapota is a mainly cultivated for its fruit in India. किसके लिए? फल के उत्पादन के लिए सबसे ज़्यादा इसका इंपॉर्टेंट उत्पादन किया जाता है।
India, while in other countries it is mainly cultivated for milky latex. देखो होता क्या है, मिल्की लेटेक्स का मतलब है कि आपने अगर देखा हो इसका प्लांट या आपने फ्रूट देखा हो तो जब ये कच्चा होता है तो इसमें एक वाइट लिक्विड, जैसे पपाया में पपी, पपीते में आपने देखा है, जैसे मैंने आपको पढ़ाया था कि पपीते में पपेन पाया जाता है, ऐसे ही इसमें एक वाइट मिल्की लेटेक्स पाया जाता है। क्या पाया जाता है? वाइट मिल्की लेटेक्स पाया जाता है, जो क्या करता है, जिसका प्रोडक्शन किया जाता है। हम लोगों के यहाँ इंडिया में मोस्टली फ्रूट के उत्पादन से, फल के उत्पादन से करते हैं, लेकिन विदेशों में इसके लेटेक्स के उत्पादन के लिए करते हैं। क्यों? क्योंकि जो ये लेटेक्स होता है ये आपका किसके लिए काम आता है? ये आपका इंडस्ट्री, यानी कि इंडस्ट्री पर्पज में मैन्युफैक्चरिंग ऑफ च्युइंगम के लिए, ठीक है, बहुत ज़्यादा यूज़ में लाया जाता है। किसके लिए? तो मिल्की लेटेक्स निकलता है, उसके लिए बेसिकली इसका उत्पादन किया जाता है। Produce from the bark and fruits which yield a commercial product called gutta percha. ठीक है, जिसको क्या कहते हैं, जिसको गट्टा प्रचल कहते हैं। जो मिल्की लेटेक्स निकलता है उसको एक नाम दिया गया है, ठीक है। और इसका इस्तेमाल किस में करते हैं? इसका इस्तेमाल करते हैं which is the base for the manufacturing of chewing gum. ठीक है, क्या जो च्युइंगम आपका आता है, आप जो सेंटर फ्रेश खाते हैं, ठीक है, वही उसी के मैन्युफैक्चरिंग में इसका इस्तेमाल किया जाता है। किसका? इसका इस्तेमाल किया जाता है। बात समझ में आई बच्चा? तो अब आपको पता चला कि जो मैनु जो आप च्युइंगम खाते हैं तो वो कहाँ से बनता है, उसका जो बेस मटेरियल है वो कहाँ से आता है, वो आपका जो सपोटा का जो मिल्की लेटेक्स होता है उससे आपका बनता है। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। चलिए आगे देखते हैं। आगे बात करते हैं क्लाइमेट की। किसकी बात करते हैं? बात करते हैं क्लाइमेट की। ठीक है, कि कौन सी क्लाइमेट में आपका प्लांट सबसे बढ़िया रहता है। ठीक है, इतनी बात समझ में आई बच्चा। चलिए, it is a tropical and it's prefer warm and moist weather. Tropical climate perfect होती है। कैसी? सपोटा के लिए ट्रॉपिकल क्लाइमेट बेहतर होती है, लेकिन उसके साथ कैसी? वार्म यानी कि गर्म और मॉइस्ट। कैसी? मॉइस्ट यानी कि ह्यूमिडिटी जो है वो आपकी ज़्यादा चाहिए होगी। क्या ज़्यादा चाहिए होगी? ह्यूमिडिटी आपकी ज़्यादा चाहिए होगी। And grows in both dry and humid areas. इसके साथ साथ ये वहाँ पे भी ग्रो करता है जहाँ के एरिया जो आपके होते हैं, जो ड्राई होते हैं वहाँ भी ग्रो करता है और ह्यूमिड एरियाज में भी ये ग्रो करता है। बट अगर बेस्ट क्लाइमेट की बात की जाए, किसकी, कि सबसे अच्छा कहाँ ग्रो करता है, देखो ये कह रहा है वार्म में भी ग्रो कर रहे हैं, मॉइस्ट में भी ग्रो कर रहे हैं, ड्राई में भी कर रहे हैं, ह्यूमिड में भी कर रहे हैं, लेकिन इनके अलावा एक ऐसी कंडीशन होगी जहां पे सबसे अच्छे से ग्रो करेगा। वो कंडीशन कौन सी होती है? वो कंडीशन है बच्चा आपकी कोस्टल क्लाइमेट, यानी कि तटीय क्षेत्र। कोस्टल क्लाइमेट का मतलब है तटीय क्षेत्र। तटीय क्षेत्र कहाँ होते हैं? समुद्र के किनारे, जहाँ पे आपके समुद्र मिलते हैं, जो समुद्र का किनारा होता है उसको तटीय क्षेत्र बोलते हैं। तो अपने यहाँ पूरा जो साउथ इंडिया है मोस्टली कैसा है? तटीय क्षेत्र है, ठीक है।
तो जो तटीय क्षेत्र है वहां पे सबसे बढ़िया इसकी खेती होती है। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं in South India it is grown on hills up to a height of 1000 metre. ये कह रहा है बच्चा कि साउथ इंडिया में जो जो कुछ और हिली एरियाज हैं वहाँ पे कितनी ऊंचाई तक, 1000 मीटर की ऊंचाई तक आपका ये अच्छे से ग्रो करता है। चलिए, a higher altitude fruit quality and tree health suffer. अगर आप ज़्यादा ऊपर बढ़ेंगे, 1000 मीटर से ज़्यादा ऊपर बढ़ेंगे तो क्या होगा, फ्रूट की क्वालिटी ख़राब हो जाएगी और जो प्लांट है या जो फ्रूट की हेल्थ है और प्लांट की हेल्थ है वो सफ़र करेगी, इसलिए ज़्यादा ऊंचाई पे ये ग्रो नहीं करता है। ठीक है, अब बात करते हैं एरियाज विद एनुअल रेनफॉल, यानी कि 125 से 150 सेंटीमीटर आर हाईली सुटेबल। कितना एनुअल रेनफॉल आपकी 125 से 150, यानी कि अगर इसको एमएम में बनाओगे तो कितना हो जाएगा, 1250 से 1500 एमएम। ठीक है, इतनी रेनफॉल, इतनी रेनफॉल तो कहाँ होती है, इतनी रेनफॉल तो आपको कोस्टल एरियाज में ही होती है। ठीक है, तो वहाँ पे सबसे अच्छा क्या होता है, जो इसके लिए रेनफॉल चाहिए वो कितनी चाहिए, 125 से 150 सेंटीमीटर। चलिए, द ऑप्टिमम टेम्परेचर, बच्चों ये डिग्री थोड़ा सा बड़ा हो गया है, है ना, टाइपिंग मिस्टेक है, 11 से 34 डिग्री सेंटीग्रेड। ऑप्टिमम टेम्परेचर जो है वो कितना है, वो चाहिए आपको 11 से 34 डिग्री सेंटीग्रेड। क्वेश्चन जो बनेगा आपका वो ऑप्टिमम टेम्परेचर से बनेगा, कितना, कि सपोटा के ग्रो करने के लिए जो टेम्परेचर चाहिए होता वो कितना चाहिए होगा, वो आपका चाहिए होगा 11 से 34 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है, वो परफेक्ट टेम्परेचर होता है। ठीक है सर, स्पेशल एएफओ कोर्स नहीं है आपके ऐप पे? है बच्चा, आप अड्डा 24/7 की वेबसाइट पे विजिट करिए या एप्लीकेशन पे विजिट करिए, वहाँ पे आपका एएफओ का कोर्स है। ठीक है, आप उसको वहाँ से देख लीजिए। अगर आपको डिस्काउंट चाहिए हो तो आप इसमें ये वाई चार सौ तैंतालीस कोड यूज़ कर सकते हैं। इसमें वाई चार सौ तैंतालीस ए कोड आपका एक्टिव चल रहा है, क्यों? क्योंकि महीने का आखिरी समय होता है तभी आप लोगों के लिए ऑफर्स निकाले जाते हैं। तो अभी आपका 80% ऑफ चल रहा है, आप जाके विजिट कर सकते हैं। चलिए हम अपना बात करते हैं, ये high temperature above 41 during during summer cause drying up of stigmatic fluid. ये कह रहा है कि अगर गर्मी में टेम्परेचर आपका क्या हो गया, अगर गर्मी में टेम्परेचर आपका 41 सेंटीग्रेड से अधिक हो गया, किससे, 41 सेंटीग्रेड से अगर आपका टेम्परेचर अधिक हो गया तो क्या होगा, तो जो हम इससे मिल्की लेटेक्स प्राप्त करते हैं, यानी कि जो स्टिग्मेटिक फ्लूइड निकलता है वो क्या होगा, वो आपका सूखने लगेगा। ठीक है, क्या होगा, वो आपका सूखने लगेगा और क्या होगा, आपका फ्लावर ड्रॉप होगा और फ्रूट स्कॉर्चिंग की समस्या भी इसमें होने लगेगी। क्या होने लगेगी, फ्लावर ड्रॉप की और फ्रूट स्कॉर्चिंग की समस्या भी आपके होने लगेगी। ठीक है, तो इतनी चीज़ें समझ में आई आपको। चलिए अब आगे चलते हैं। ठीक है, क्या चलते हैं, अब आगे चलते हैं।
सॉइल की बात करें कि मृदा की, कहाँ की मिट्टी में ये सही ग्रो करेगा, कहाँ की मिट्टी में ये सही ग्रो करेगा, वहाँ की बात करते हैं। सर सर फिफ्टी के वाला ऑफर वाला जो ऑफर आने वाला है उसका क्या हुआ? उसी का तो ऑफर है बच्चा, अस्सी परसेंट ऑफ है आप लोगों के लिए। कितना? अस्सी परसेंट ऑफ। वाई चार सौ तैतालीस ए कोड लगाइए, अस्सी परसेंट ऑफ और डबल वैलिडिटी। अगर बारह महीने का कोर्स है तो आपको चौबीस महीने मिलेगा, ठीक है। सर फ्रूट स्कॉर्चिंग क्या होता है? फ्रूट स्कॉर्चिंग क्या होता है बच्चा, जब हाई टेम्परेचर होता है और आपका फ्रूट ज़्यादा टेम्परेचर के कांटेक्ट में आता है तो ऊपर की जो स्किन होती है वो स्कॉर्च कर जाती है एक तरीके से, या ये कहो कि जैसे आपके बर्निंग सिम्टम्स आ जाते हैं फ्रूट पे तो वो आपके वैसे सिम्टम्स शो करने लगते हैं, उसको फ्रूट स्कॉर्चिंग बोलते हैं, ठीक है। एक तरीके का डिसऑर्डर है, जैसे आप ज़्यादा तेज़ धूप में निकलते हैं तो आपकी स्किन में क्या हो जाता है, काले काले धब्बे या कुछ जलन जैसा हो जाता है ना, तो वो क्या होता है, वो एक तरीके का स्कॉर्चिंग होता है, ठीक है। हाय सर, आपका पूरा नाम क्या है? बच्चा थंबनेल पे मेरा नाम लिखा है, ठीक है। अब बात करते हैं सॉइल की, किसकी? सॉइल की बात करते हैं, ठीक है। Sapota is a hardy tree. क्या सपोटा कैसा है आपका? सपोटा हार्डी ट्री है। हार्डी ट्री का मतलब होता है कि बहुत सारी जगहों पे ग्रो कर सकता है, अगर आपको वाटर भी कम है, ठीक है, सॉइल बहुत अच्छी नहीं है तो भी क्या होगा, तो भी आपका प्लांट ये ग्रो करेगा, ठीक है। Can be grown on a wide range of soil but in sandy soil the plants are uprooted by strong wind, ठीक है। आपको मालूम है कि जब आप प्लांट कोस्टल रीजन में लगाएंगे, कहाँ पे कोस्टल रीजन में लगाएंगे, तो कोस्टल रीजन में जो विंड की वेलोसिटी होती है, यानी कि हवा का जो वेग होता है वो बहुत तेज होता है। क्या होता है? बहुत तेज होता है। और अगर वहां पे सैंडी सॉइल है आपकी, तो आपके प्लांट्स क्या हो जाएंगे, आपके प्लांट्स अपरूटेड हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि ये बात आप भी जानते हैं कि सैंडी सॉइल में जो पकड़ होगी रूट्स की वो उतनी मजबूत नहीं हो पाएगी, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होगा, जिसकी वजह से प्लांट्स आपके अपरूटेड हो जाएंगे। The soil having very high percentage of calcium are not suitable. अगर आपकी सॉइल में ज़्यादा कैल्शियम है तो भी सपोटा के लिए सुटेबल नहीं है। तो क्वेश्चन यहाँ से अगर ये बनेगा कि जो आपकी हाई कैल्शियम सुटेबल सॉइल है वो कौन सी क्रॉप के लिए सुटेबल नहीं होती है, तो आप ध्यान रखेंगे कि किसके लिए, सपोटा के लिए नहीं होती है, ठीक है। आगे बात करते हैं, if the soil is not well drained, hard pan is present in sub soil, the sapota doesn't make good growth. कैसा?
कि हार्ड पैन आप जानते हो, मैंने कई बार आपको बताया है कि सब सॉइल में क्या होता है, एक लेयर फॉर्म हो जाती है जिससे रूट पेनिट्रेट नहीं कर पाते हैं, यानी कि रूट नीचे ग्रोथ नहीं कर पाती है, वाटर नीचे डाउनवर्ड मूवमेंट नहीं अच्छे से कर पाता है। तो अगर हार्ड पैन है तो भी आपकी किसके लिए, सपोटा के लिए अच्छी सी ग्रोथ नहीं होती है। It can withstand present of salt to some extent, ठीक है, अगर कुछ मात्रा में आपकी सॉइल में साल्ट है तो प्लांट्स आपका क्या करेगा, सर्वाइव कर लेगा। Drainage is most important for sapota growing. Drainage देखो बच्चा सबके लिए जरूरी होता है, क्यों? अगर ड्रेनेज नहीं हो पाएगा तो रूट्स क्या होंगी, रूट वेंटिलेशन नहीं कर पाएंगी और आपकी सॉइल में क्या होगा, ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, तो प्लांट्स की आपकी डेथ होने लगेगी। तो ठीक है, तो ड्रेनेज सबके लिए इंपॉर्टेंट होता है। Alluvial soil, sandy loam, red laterite soil are suitable. कौन कौन सी? Alluvial soil, sandy loam soil, red laterite soil और आपकी कौन सी, हाँ तीन सॉइल जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके सपोटा के लिए होती है। इतनी बात समझ में आई बच्चा? इतनी बात समझ में आई? चलिए आगे चलते हैं। ठीक है, ये चलिए अब बात करते हैं किसकी, वैरायटी की। किसकी बात करते हैं? वैरायटी की बात करते हैं। कौन कौन सी वैरायटी है जो इसके लिए सबसे ज़्यादा आपकी ग्रो कराई जाती है? तो the important and widely adapted varieties are cricket ball, कौन सी? क्रिकेट बॉल, काली पत्ती, पीली पत्ती, कीर्ति भारती, पाला, बनारसी, ठीक है, गुत्थी, ये सब क्या है? ये सब इसकी वैरायटी है। किसकी? आपकी सपोटा की। तो ये आप ध्यान रखेंगे, यहाँ से क्वेश्चंस काफ़ी बनते हैं। क्रिकेट बॉल, काली पत्ती, कीर्ति पत्ती, ठीक है, आपका पाला, बनारसी, गुत्थी, C O two, P K M one, P K M two, और अदर वैरायटीज में बारामासी, छतरी, जोना वालसा और वैवी वालसा, बेंगलोरा और थगरा, थगराम, थगराम पुड्डी, थगराम पुड़ी, ठीक है, थगराम पुड़ी, क्या? थगराम पुड़ी, ठीक है, ये इसकी वैरायटी है। किसकी? सपोटा की। क्या क्या वैरायटी है? सपोटा की वैरायटी है, ठीक है। कैसी? आपकी क्रिकेट बॉल, काली पत्ती का, बाला, बनारसी, गुत्थी, P K one, P K one two, ये सब जो हैं वो इसकी इंपॉर्टेंट वैरायटी है, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं। इन वैरायटीज़ में काली पत्ती है, एक पीली पत्ती भी वैरायटी होती है, वो सारी आप याद रखेंगे। क्यों? क्योंकि वो वैरायटी आपकी पूछी जाती है। चलिए आगे चलते हैं। अब बात करते हैं प्रोपोगेशन की। किसकी? प्रोपोगेशन की, ठीक है, प्रोपोगेशन की। तो प्रोपोगेशन इसमें दोनों टाइप से होता है। कैसे? सीड से भी होता है और वेजिटेटिवली भी होता है। सीड से भी होता है और वेजिटेटिवली होता है। In the earlier days the seedling were used for planting.
But they have some disadvantage such as slow growth. जब हम सीड से उगाते हैं तो क्या होता है, हमारे प्लांट की स्लो ग्रोथ होती है। अगर स्पेशली सपोटा की बात करें तो सीड से उगाने में एक सबसे बड़ा जो नुकसान होता है वो सबसे बड़ा नुकसान ये है कि जो pre bearing pre bearing age है, यानी कि बियरिंग से पहले की जो एज है वो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है। यानी कि जो इसकी पहली बियरिंग है वो कब स्टार्ट होती है, कम से कम दस साल में। कितने में? कम से कम दस साल के बाद इसकी बियरिंग स्टार्ट स्टार्ट होगी। तो अगर आप बताओ कि अगर आप कॉमर्शियली इसको प्रोपोगेट करेंगे सीड से तो क्या दस साल तक कोई चाहेगा कि उसका ऑर्चर्ड अनप्रोडक्टिव रहे? नहीं ना। तो इसलिए क्या करते हैं, इसलिए उसका कोई दूसरा मेथड निकालते हैं और हम क्या करते हैं, उससे वेजिटेटिवली प्रोपोगेट करते हैं। ठीक है, such as slow growth, very long pre bearing period of about eight to ten years. कितना? आठ से दस साल इसको लगते हैं बियर करने में, यानी कि पहली फ्रूटिंग आने में कितने साल? आठ से दस साल लगते हैं। Growing to a huge size और height and showing too much variation और not being true to type. True to type का मतलब है कि जैसा आपका मदर प्लांट है, कैसा, जैसा मदर प्लांट है वैसा ये प्लांट्स नहीं होगा। ठीक है, कैसा, वैसा ही नहीं होगा। क्यों? क्योंकि सीड में वेरिएबिलिटी हो जाती है, जिसकी वजह से आपका आ, जो प्लांट्स उससे बनेगा वो उतना ट्रू टू टाइप नहीं होगा, बिल्कुल एज it is जैसे मदर प्लांट था वैसा आपका नहीं होगा। इतनी बात समझ में आई बच्चा? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं वेजिटेटिव प्रोपोगेशन की। किसकी बात करते हैं? बात करते हैं वेजिटेटिव प्रोपोगेशन की। मस्तराम पूछ रहे हैं क्लाइमेट एंड टेम्परेचर बताओ। भैया बताया है, पीछे देखो जाके आप, ठीक है, बताया है। This method has many advantage. क्या? This method has many advantage being true to type, यानी कि जैसा मदर प्लांट होगा वैसा ही आपका क्या होगा, वैसा ही आपकी प्रोजनी होगी। प्रोजनी का मतलब समझते हो? ठीक है, प्रोजनी का मतलब समझ में आता है बच्चा? जो ना समझ में आया कर बता दिया करो। प्रोजनी का मतलब होता है कि उससे तैयार होने वाला पौधा, यानी कि उसकी next generation. Earlierness in bearing, यानी कि बियरिंग जल्दी हो जाएगी, ड्वार्फ होगा और इजीली मैनेजेबल होगा साइज ऑफ द ट्री, यानी कि जो वेजिटेटिव से आप तैयार करेंगे वो आपका पौधा छोटा होगा, जल्दी उसमें फ्लावर आएंगे, जल्दी फ्रूट आएंगे और आप उसको आसानी से मैनेज कर सकते हैं और प्लांट के साइज को भी मैनेज कर सकते हैं बाय ट्रेनिंग और प्रूनिंग। ठीक है, favourable root stock may be influence and improve bearing. देखो सपोटा के लिए रूट स्टॉक, रूट स्टॉक आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सपोटा में जो रूट स्टॉक इस्तेमाल होते हैं यहाँ से आपके बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक है, among the vegetative method most important are air layering, ground layering, pot layering, inarching and softwood grafting. इतने तरीके से आप प्रपोगेशन कर सकते हैं। कितने तरीके से?
एयर लेयरिंग से, ग्राउंड लेयरिंग से, पॉट लेयरिंग से और सॉफ्ट वुड ग्राफ्टिंग से। इतने तरीके से आप क्या कर सकते हैं, इतने तरीके से आप प्रोपोगेशन कर सकते हैं, लेकिन इनमें भी कोई तरीका होगा जो सबसे बढ़िया होता है, ठीक है। However commercially followed method is inarching. आपने पढ़ा होगा कि सपोटा का जो प्रोपोगेशन है वो इनार्चिंग से होता है। And now this method is replaced by soft wood grafting. लेकिन अब धीरे धीरे क्या हो रहा है, इनार्चिंग को रिप्लेस किया जा रहा है किससे, सॉफ्ट वुड ग्राफ्टिंग से। यानी कि जो इनार्चिंग है वो टेक्निक आपकी थोड़ी सी पुरानी होने लगी है और जो सबसे इस समय जिसमें परसेंटेज सक्सेस रेट आपका ज़्यादा होता है वो कौन सी है, वो आपकी सॉफ्टवुड ग्राफ्टिंग है। लेकिन आप परेशान मत होइएगा, दोनों ऑप्शन में एक साथ आपको नहीं मिलेंगे, या तो आपको इनार्चिंग मिलेगा या तो आपको सॉफ्टवुड ग्राफ्टिंग मिलेगा। मोस्टली क्वेश्चन अभी भी पुराने स्टाइल से ही पूछा जाता है जिसमें आपको इनार्चिंग ही लिख के देते हैं, ठीक है। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई कंफ्यूजन अपने दिमाग में रखिएगा, ठीक है। ये आपका ऑफर चल रहा है किसके लिए, मंथ एंड चल रहा है, मंथ एंड की वजह से आपका ये ऑफर है। वाई चार सौ तैंतालीस ए कोड है। आप किसी भी जो भी आप परचेस करना चाहें कुछ भी, वैसे तो स्पेशली इसमें लिखा है अस्सी परसेंट ऑफ, ठीक है, all I C R, I R I, F S S I जो भी है आपका सब पे ऑफ चल रहा है, ठीक है। इस कोड का इस्तेमाल करिए और अपना मजे लीजिए, ठीक है। अब बात करते हैं the different root stock, different root stock are used. अब जब ग्राफ्टिंग करेंगे तो रूट स्टॉक चाहिए होगा, तो रूट स्टॉक कौन कौन से चाहिए होते हैं वो देखते हैं। तो ये कुछ रूट स्टॉक हैं जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं सपोटा के लिए। कौन कौन से, पहला तो है आपका सपोटा सीडलिंग, यानी कि अरेकस जपोटा, उसी पे ही करते हैं, ठीक है। एक तो आपका ये हो गया, ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है, ये तो सबको मालूम है। जो इंपॉर्टेंट है वो है आपका रायन खिरनी या पाला, सबसे ज़्यादा यहीं से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके बनते हैं, इसी को सबसे ज़्यादा आपसे पूछा जाता है। रायन खिरनी और पाला, इसको बोलते हैं मैनेनकारा हेक्सेंड्रा या माइमाप्सिस हेक्सेंड्रा, ठीक है। आपसे दूसरा वाला नाम नहीं पूछेगा, आप ये वाला नाम याद रखिए, यही नाम आपको लिखा मिलेगा अगर कहीं भी आपको लिखा मिलेगा किसी भी किताब में। ज़्यादातर आपको मैनेनकारा मैनेलकारा हेक्सेंड्रा ही आपको लिखा मिलेगा। इसके तीन नाम होते हैं, रायन, खिरनी और पाला। आप ध्यान रखेंगे, हो सकता है कंफ्यूज करने के लिए कभी-कभी आपको खिरनी लिख देगा, कभी पाला लिख देगा, कभी रायन लिख देगा, ठीक है। नाम तीनों एक ही के हैं और इसी का नाम है मैनेलकारा हेक्सेंड्रा। दो तीन बार पढ़ोगे आपको याद हो जाएगा। उसके बाद दूसरा नाम है किसका, दूसरा नाम है एडम्स एप्पल। किसका, एडम्स एप्पल। इसका नाम है मैनिलकारा कॉकी, कॉस्की। क्या नाम है, मैनिलकारा कॉकी, ठीक है। और इसके बाद आता है महुआ। महुआ का नाम आप सबने सुना होगा, किसका? महुआ का नाम सुना होगा। इसको भी एज ए रूट स्टॉक लेते हैं, किसके लिए? सपोटा के लिए। मधुका लेटिफोलिया, क्या? मधुका लेटिफोलिया, ठीक है। ये सब आपको नाम याद रखने हैं, आप एक दो बार पढ़ेंगे आपको याद हो जाएगा। एडम्स एप्पल, मैनिल कारा कॉकी, रायन और पाला खिरनी, मैनिल कारा हेक्सेंड्रा। मेरे साथ एक दो बार रिपीट करेंगे ना आप तो आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद महुआ, मधुका लेटिफोलिया, ठीक है। और एक होता है मीट ट्री, क्या होता है? मीट ट्री होता है, जिसका नाम होता है बेसिया लॉन्गिफोलिया। क्या नाम होता है? बेसिया लॉन्गिफोलिया। इसमें से जो आपके सबसे इंपॉर्टेंट हैं ये आपका रायन और आपका एडम्स, ठीक है। कौन से? आपका रायन और आपका एडम्स, ये दो सबसे इंपॉर्टेंट हैं, इन्हीं से सबसे ज़्यादा आपके क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। महुआ और मीट ट्री से इतने क्वेश्चंस आपके नहीं बनते हैं, बहुत रेयरली जब आपसे बहुत डीप में जाएगा तब पूछेगा, लेकिन आपके नॉर्मल एग्जाम्स के लिए डीप में नहीं जाता है, ठीक है। जब स्पेसिफिक स्पेसिफिक अगर पर्टिकुलर किसी horticulture क्रॉप का horticulture का एग्जाम होगा जिसमें सिर्फ और सिर्फ horticulture पूछनी है तब तो वो जा सकता है डीप, लेकिन अगर नॉर्मल एग्जाम है कोई तो उसमें नहीं जाएगा। अगर horticulture का वेटेज कम है तो इतने डीप आपसे नहीं जाता है, वो फिर यहीं रायन, खिरनी और एडम्स एप्पल तक ही रहता है। इतनी बात समझ में आई बच्चों? चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आपका है प्लांट सपोटा का, आपको दिख रहे होंगे, I think आपको सपोटा भी दिख रहे होंगे कि इसमें लगे हैं कि नहीं लगे हैं, ठीक है। तो आप चाहो तो इसको तोड़ के खा सकते हो, आपकी मर्जी, ठीक है। चलिए ये देखो इसमें सपोटा लगे लगे हैं कि नहीं लगे हैं, दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे हैं ये बताओ, ठीक है। ये इसमें क्या लगे हैं? सपोटा। क्या बोलते हैं इसको? चीकू बोलते हैं। क्या बोलते हैं? चीकू, ठीक है। चीकू खाए हो ना चीकू? हाँ तो वही, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको? चीकू, ठीक है। इतनी बात समझ में आई? अच्छा बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? चलिए आगे देखते हैं, ठीक है, आगे देखते हैं। देख लो भाई, यहां से आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए आगे चलते हैं। अब बात करते हैं किसकी? प्लांटिंग की। किसकी बात करते हैं बच्चों? बात करते हैं प्लांटिंग की। किसकी? प्लांटिंग की, कि कैसे प्लांट करते हैं। The land is ploughed twice and levelled properly to avoid water stagnation. Water को स्टेगनेट नहीं होने देना है। उसके बाद बात करते हैं the pits are 90 centimetre size are dig. मैंने आपको बताया जो पिट का साइज है वो क्या होता है कि पिट का जो साइज होता है वो वेरिएबल होता है, वो चेंज होता रहता है क्रॉप के हिसाब से। आपको उस पर ज़्यादा वो नहीं करना, लेकिन आपको पता होना चाहिए। जो ज़रूरत की चीज़ें हैं वो होती है स्पेसिंग, कि आपको स्पेसिंग ध्यान रखनी है कि स्पेसिंग हम कितनी कर रहे हैं।
स्पेसिंग जो सपोटा के लिए करते हैं वो एट इंटू एट मीटर करते हैं या समटाइम्स नाइन इंटू नाइन मीटर करते हैं। कितना? एट इंटू एट मीटर और समटाइम्स नाइन इंटू नाइन मीटर, ठीक है। ये आपका हम स्पेसिंग करते हैं। The system of planting generally adopt square system. Generally जो आपकी अडॉप्ट की जाती है वो स्क्वायर सिस्टम ही की जाती है, ठीक है। अगर आप नॉर्मल प्लांटिंग कर रहे हैं, हाई डेंसिटी नहीं कर रहे हैं, तो आपका जो सिस्टम है, जो सिस्टम ऑफ प्लांटिंग है वो क्या रहता है, वो आपका रहता है square system. The pits are allowed to weather for fifteen days before planting. ये आपको क्लियर है, मालूम है, जानकारी है सबको कि पंद्रह दिन पहले, एक महीने पहले उसको गड्ढा खोद के उसमें एफ वाई एम और मिट्टी को मिला के भर के पानी डाल के छोड़ देना होता है। ये सबके लिए समान है, ठीक है। अगर आप देखो, ये मैं आपको इस तरीके से क्यों पढ़ाता हूँ, समझो बात को, कि अगर भविष्य में जैसे आप एमएससी के लिए किसी और एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या आप एमएससी में क्या कर रहे हो, आप जैसे यूपी में एग्जाम होता है डिस्ट्रिक्ट horticulture ऑफिसर्स का, इस बार से अलग एग्जाम होने लगा है, ठीक है, तो उसमें आपको मेंस लिखना पड़ता है। अगर आप मेंस लिखेंगे और आपके ये कॉन्सेप्ट क्लियर हैं, ठीक है, तो आप आराम से लिख सकते हैं। अगर आप वन लाइनर पढ़ेंगे, बेसिक आप वन डे एग्जाम क्लियर कर लें, लेकिन जब आपको लिखने के लिए कहा जाएगा तो आप लिख नहीं पाएंगे, ठीक है। इसलिए आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि अगर हमसे कोई क्रॉप लिखने के लिए कह दे, और यूपीपीएससी के एग्ज़ाम में यूपीपीएससी के एग्ज़ाम में आपसे मोस्टली क्रॉप ही पूछी जाती हैं, तो आपको क्रॉप तैयार होनी चाहिए, ठीक है। आपके दो फायदे, एक तो क्रॉप आपकी तैयार होती है और साथ में उसी से आप फिल्टर करके अपने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी निकाल सकते हैं, ठीक है बच्चा। Weather for 15 days before planting, the planting is done preferably during monsoon period. Evergreen plants जो हैं वो मोस्टली कब, मोस्टली आपके किसमें, मोस्टली आपके जो होते हैं वो मानसून पीरियड में आपके लगाए जाते हैं, ठीक है। इतनी बात समझ में आई बच्चों? चलिए आगे चलते हैं, आगे देखते हैं, बात करते हैं ट्रेनिंग और प्रूनिंग की। किसकी? ट्रेनिंग और प्रूनिंग की, ठीक है, ट्रेनिंग और प्रूनिंग की। चलिए देखते हैं। In sapota the strong central system is necessary. क्या? Central system is necessary. In the sapota in general it has a well balanced distribution of branches. कह रहा है कि सेंट्रल एक्सेस चाहिए इसमें, यानी कि सेंट्रल जो मेन स्टेम है वो होना चाहिए, और इसका जो बैलेंस होता है ब्रांचेस का बहुत ही ज़बरदस्त होता है। The crown assume a uniform shape, there is no necessity of pruning every year. इसमें क्या होता है कि आपको एवरी ईयर मानी प्रत्येक वर्ष आपको प्रूनिंग करने की आवश्यकता नहीं होती है। All the दो all growth those appear on the root stock below the graft, graft join must be removed. कह रहा है कि आपने ग्राफ्टिंग की है, ठीक है, क्या किया है आपने, जैसे आपका ये प्लांट है, आपने यहाँ पे ग्राफ्टिंग की है, तो जो नीचे यानी कि जो रूट स्टॉक में आपकी वो निकलेंगे ना ब्रांचेस, आपको उनको हटाना है। क्यों? क्योंकि वो उतनी प्रोडक्टिव नहीं होंगी जितनी साइन होती है जो आपने उस पर ग्राफ्ट की है, ठीक है। तो आपको यहाँ से ऊपर वाली को इस पर नहीं करना है, ये वाले आपको हटाने हैं, ठीक है। तो इसलिए इसको बहुत सारा वो नहीं चाहिए होता है, ठीक है। हाँ बच्चा अलाउ कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं। किस एग्जाम की बात कर रहे हो आप? कोई समस्या नहीं। अगर डेट ऑफ बर्थ उसमें, अगर आपके पास देखो आधार कार्ड है और आधार कार्ड में आपकी डेट ऑफ बर्थ अगर डिसमैच हो गई है तो आप उसकी जगह दूसरा आईडी कार्ड ले लीजिए। अगर दूसरा आईडी कार्ड नहीं है तो डेट ऑफ बर्थ आपकी कोई मैच नहीं कराता है, आप उसको चला सकते हैं, ठीक है। मार्कशीट से कोई आपकी मैच नहीं कराता है डेट ऑफ बर्थ, इतना किसी के पास समय नहीं होता है कि वो आपकी डेट ऑफ बर्थ देखे वहाँ पे, ठीक है। Root stock below the graft must be removed after three to four year of planting, यानी कि जो नीचे के जो पोर्शन है, यानी कि जो रूट स्टॉक से आपकी ब्रांचेज निकली हैं उनको आपको हटा देना है। बाकी इसमें बहुत ज़्यादा प्रूनिंग की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। आई ए आर आई का कोई बात नहीं बच्चा, कोई नहीं मिलाएगा, परेशान ना हो, ठीक है। उसको लेकिन ठीक करवा लो, आधार कार्ड जिसमें भी आपका मिसमैच है उसको करेक्ट करवा लो, आपका कोई देखेगा नहीं, सिर्फ आपका वो एज ए आइडेंटिटी होता है कि हाँ आपका नाम जो है और वो आप ही हैं, इसलिए होता है। It has a mixed type bearing habit, ठीक है। Flower and fruits appear in the leaf axil in new growth and hence pruning of branching should not be done, ठीक है। कह रहा है कि फ्लावर और फ्रूट्स जो हैं वो अपीयर होते हैं किसमें, वो आपके लीफ एक्सिल में अपीयर होते हैं इन द न्यू ग्रोथ, जो आपकी नई ग्रोथ आती है उसमें ये आपके आते हैं, ठीक है। उसमें आपके क्या आते हैं, उसमें आपके फ्रूट्स आते हैं, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। चलिए, बहुत ज़्यादा इसको नीड होती नहीं है। अब बात करते हैं फ्लावरिंग की, फ्लावरिंग और फ्रूटिंग की। Sapota starts bearing small crops from the second और थर्ड ईयर ऑफ प्लांटिंग, ठीक है, दूसरे और तीसरे साल। लेकिन किस केस में आपका जब प्लांट किससे तैयार होगा, आपका जब प्लांट तैयार होगा वेजिटेटिव ग्राफ्टिंग से या वेजिटेटिव प्रोपोगेशन से, ठीक है। अगर आपका सीड से तैयार है तो दो तीन साल में आपको क्रॉप नहीं मिलेगी। उसके बाद कह रहा है the economic yields can be obtain from seventh year onward. कह रहा है कि दो से तीन साल में आपको मतलब भर के फ्रूट मिलने लगेंगे, लेकिन इकोनॉमिकली मतलब आप उसे बेच सको, आप उससे अर्न कर सको, आप उससे इकोनॉमिकली डेवलप हो सको, वो कब आएंगे, वो आपके सातवें साल से यानी कि सेवेंथ ईयर से आपके आएंगे, ठीक है बच्चा। चलिए, flowers appear in the leaf axil, आपको मैंने बताया कि फ्लावर कहाँ पे आते हैं, लीफ एक्सिल में आते हैं, जो नई ग्रोथ होती है ऑफ नई new growth.
Under tropical condition flower are seen almost throughout the year. कह रहा है कि जो ट्रॉपिकल कंडीशन है, क्या है, जो ट्रॉपिकल कंडीशन है उस ट्रॉपिकल कंडीशन में फ्रूट्स जो फ्लावर जो हैं वो कैसे पूरे साल भर आते रहते हैं। However there are two main season of flowering. दो मेन सीजन है फ्लावरिंग के, कौन कौन से? पहला है आपका मार्च से अप्रैल और दूसरा है सितंबर से अक्टूबर, ठीक है। And hence two harvesting season. जब दो फ्लावरिंग सीजन होंगे तो ही दो हार्वेस्टिंग सीजन होंगे। फ्लावरिंग कब कब आपकी आ रही है? आपकी आ रही मार्च अप्रैल में और सितंबर अक्टूबर में, ठीक है। चलो अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसका फ्लावर कैसा होता है। फ्रूट तो आप देख ही चुके हो, ये आपके फ्लावर हैं, लीफ एक्सिल पे आ रहे हैं, ठीक है। कहाँ पे आ रहे हैं? लीफ एक्सिल पे आ रहे हैं। और नई ग्रोथ, यानी कि जब ये ब्रांच जो न्यू ग्रोथ डेवलप हुई होगी उस ग्रोथ की एक्सिल पे आपके फ्लावर आ रहे हैं और उसमें साथ में एक ये चीकू भी लगा है। लगा है कि नहीं लगा है? हाँ लगा है, ठीक है। तो तोड़ पाओ तो तोड़ लो, ठीक है, लगा है। ये आपको फ्लावर दिख रहे होंगे, दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे हैं बच्चा बताओ, दिखे कि नहीं दिखे? चलें आगे, चलिए चलो आगे चलते हैं, ठीक है, चलें आगे, आइए। अब बात करते हैं मैच्योरिटी की। किसकी बात करते हैं? बात करते हैं अब मैच्योरिटी की, ठीक है, कि मैच्योरिटी कैसे इसकी जज की जाएगी, क्या मैच्योरिटी कैसे इसकी जज की जाएगी। चलिए, fruit all fruits are full maturity develop a dull orange और पोटैटो ब्राउन कलर। कैसा? डल ऑरेंज कलर या पोटैटो ब्राउन कलर, ठीक है। ये आपको क्या करते हैं, ये मैच्योरिटी का इंडिकेशन है या एक मैच्योरिटी का साइन है जब इनका कलर चेंज हो जाता है। पोटैटो ब्राउन कलर आप देख रहे होंगे कि ये कैसा दिखने में लग रहा है, पोटैटो ब्राउन कलर या आलू का जैसा रंग होता है, आलू जैसे भूरे रंग का होता है, उसी के रंग जैसा दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि ये आपका क्या, ये आपका तैयार है, आप इसको क्या कर सकते हैं, आप इसको तोड़ सकते हैं, ठीक है। बात समझ में आई बच्चा? चलिए आगे चलते हैं। A mature a mature fruit when scratched show light yellow streaks instead of a green streaks. यानी कि जैसे ही आप उसको खुरचेंगे, क्या करेंगे, जैसे ही आप फल पे ऐसे ना नाखून मारते हो आप ऐसे, ठीक है, तो जैसे ही आप उस पर नाखून मारेंगे और खुरचेंगे उसको तो कैसा दिखेगा, लाइट ग्रीन की जगह कैसा दिखेगा, लाइट येलो दिखेगा। ग्रीन तब दिखेगा जब आपका क्या होगा, जब आपका फ्रूट इमेच्योर होगा, और जैसे ही वो मैच्योर हो जाएगा क्या दिखेगा आपका, वो दिखेगा लाइट येलो कलर का। ठीक है बच्चा, इतनी बात समझ में आई। चलिए, ब्राउन स्केली मटेरियल डिसअपियर, ठीक है, from the fruit surface as the fruits approached full maturity, ठीक है। ऊपर एक स्केली लेयर टाइप की होती है जिसपे हल्के से रोएं होते हैं, कैसे? हल्के से रोएं से होते हैं, वो क्या हो जाते हैं, वो आपके हट जाते हैं जैसे ही आपका फ्रूट क्या होता है, आपका मैच्योर होता है। आगे बात करते हैं, as the fruit matures the milky latex content is reduce. जैसे ही आपका फ्रूट क्या होगा, जैसे ही आपका फ्रूट मैच्योर होगा, जो मिल्की लेटेक्स होता है, क्या जो उसके अंदर मिल्की लेटेक्स है यानी कि जो लिक्विड है वो क्या होने लगेगा, वो कम होने लगेगा, ठीक है। ये भी एक इंडिकेशन है मैच्योरिटी का, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। चलिए ये आपका ऑफर चल रहा है वाई चार सौ तैंतालीस ए कोड पे। आपको अगर कुछ परचेज़ करना हो तो या किसी और को परचेज़ करना हो तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप लोगों के लिए ऑफर है, आप लोगों के लिए छूट चल रही है, ठीक है। 77% प्लस डबल वैलिडिटी ऑफर। अब बताओ किसी को कोई डाउट हो तो हम उसको एक्सप्लेन करें, ठीक है, ठीक है ना। इतनी चीज़ समझ में आई आपको? चलिए ठीक है, वाई चार सौ तैंतालीस ए। चलिए आगे चलते हैं। ये आपके कंप्लीट फाउंडेशन कोर्स हैं, ठीक है। रोज़ मैं वैसे बताता हूँ, आप लोगों को मालूम है। सिंपली वेबसाइट पे जाना है, विजिट विजिट करना है। और जैसे कि बच्चा वो पूछ रहा था कि ए एफ ओ का बैच है या नहीं, तो वेबसाइट पे आप जैसे जाएंगे, ऐप पे आप जाएंगे, वहाँ पे आपको बैच मिल जाएगा, ठीक है। वहाँ पे बैच पड़ा हुआ है। सिंपली आपको क्या करना है, आप यहाँ पे जाएंगे, अड्डा सर्च करेंगे, ठीक है। जैसे ही आप अड्डा 247 सर्च करेंगे ये आपको मिलेगा। यहाँ पे आप एग्रीकल्चर सर्च करना, ठीक है। क्या सर्च करोगे आप, एग्रीकल्चर सर्च करोगे। जैसे ही आप एग्रीकल्चर सर्च करोगे ना, ठीक है बच्चों, आपको यहाँ पे ये देखो, ये I B P S S O का बैच ये पड़ा हुआ है, ठीक है। जैसे ही आप इसको करोगे, और मैं आपको दिखा देता हूँ ऑफ़र, व्यू ऑफ़र में जैसे ही आप जाएंगे ना और कोड लगाएंगे, जैसे ही आप कोड लगाएंगे क्या होगा, ठीक है। जैसे ही आप कोड लगाएंगे वाई चार सौ तैंतालीस ए, क्या लगाएंगे, वाई चार सौ तैंतालीस ए, आप जैसे ही अप्लाई करेंगे ना, सॉरी ये इस पर एक सेकेंड।
ठीक है, जैसे ही आप लगाएंगे ये देखिए ये आपका क्या हो गया, डबल टू डबल नाइन का। वाई चार सौ तैंतालीस ए इस पर कोड नहीं है, ये I think आपका, हाँ ये इस पर वाई चार सौ तैंतालीस कोड आपका लग रहा है, तो ये आपका बैच पड़ रहा है कितने का, डबल टू डबल नाइन का। ठीक है बच्चों, वाई चार सौ तैंतालीस आप यूज़ करके आप अगर इसको चाहते हैं परचेज़ करना तो डबल टू डबल नाइन में आप इसको ले सकते हैं। ये अभी last and, last month and चल रहा है, सॉरी, तो मंथ, मंथ एंड की वजह से ये, ये इतना सा इसका प्राइस कम हो गया है, नहीं तो ये आपको इस प्राइस से ज़्यादा के प्राइस पे मिलेगा। ठीक है, तो बच्चों कल फिर हम लोग मिलेंगे अपनी इसके आगे की क्रॉप के साथ। तब तक आप अपनी पढ़ाई करते रहिए और आपकी जो भी क्वेरीज हो बताइएगा, हम लोग डिस्कस करेंगे। आप लोग जुड़िए, लाइक सेशन को अगर आप अच्छा लगता है आपको सेशन तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आप अपने जो ग्रुप्स हैं उनमें भी शेयर करें ताकि और भी लोग जो आपके साथी हैं वो जुड़ सके और जो हम लोग यहाँ पे मेहनत कर रहे हैं उसका फ़ायदा उठा सकें। आप भी उठाइए, ठीक है, क्योंकि हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं तो थोड़ा सा मेहनत आप भी करिए और उसको शेयर करिए। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। कल हम लोग फिर मिलेंगे इसी टाइम पे, तब तक के लिए जय हिंद। और आ, मैम अभी आएंगी इसके बाद पढ़ाने, तो आप लोग उनकी क्लास में भी पढ़िएगा, ठीक है। Okay bye.